हेलो, आज मैं aprongirl आपके लिए लाई हूं एक बहुत ही अलग डिश की रेसिपी। नाम है coka cola chicken. जी हाँ, नाम सुनकर ही कुछ डिफरेंट लग रहा होगा ना। ये cola chicken बहुत ही सॉफ्ट, जूसी और टेस्टी बनता है और अलग होने के साथ साथ इसकी रेसिपी भी बहुत ही आसान है। सबसे पहले प्लीज हमारे चैनल, हमारे पेज को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो तैयार हो जाइए अपनी favourite cola drink के साथ। एक पैन में एक बड़ा चम्मच तिल डालकर इसे हल्की आंच में भून लेते हैं। तिल भूनने में ज्यादा समय नहीं लगता है। देखिए, ये तिल चटकने लगे हैं। इनके यूं हल्के भूरे होने पर हम इन्हें उतार लेते हैं। अब पैन में 2 बड़े चम्मच Olive Oil डालते हैं। मैं mostly extra virgin olive oil use करती हूँ। टेस्ट और हेल्थ में बेस्ट। ऑयल गरम करके हम इसमें डालते हैं 3 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और 2 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। अब इन्हें ठीक से भून लेते हैं। बहुत ज्यादा चीजें नहीं चाहिए होती हमारे cola chicken को बनाने के लिए। ध्यान रखिएगा कि ये अच्छे से भुने हों। कई बार ये थोड़े कच्चे रह जाते हैं तो वो कच्चा स्वाद खाने के टाइम भी आता है। ये देखिए, लहसुन अदरक भुन के भूरे हो गए हैं। अब इसमें डालते हैं आधा किलो चिकन। मैंने करी कट चिकन लिया है जो हम नॉर्मल ग्रेवी वाले चिकन बनाने में यूज करते हैं। इसे ठीक से इस लहसुन अदरक में मिला लेते हैं। अब इसमें डालते हैं 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच पीली सरसों का पाउडर और ये आंच मीडियम करके चिकन को थोड़ा भून लेते हैं। ज्यादा नहीं, करीब 1 मिनट भूनते हैं इसे। अब इसमें डालते हैं 1 चम्मच Soya sauce. Soya sauce का अपना अलग सा फ्लेवर होता है जो इस cola chicken में काफी बढ़िया लगता है। और अब बारी आती है हमारी apron girl special ingredient की, coka cola. हम ये 300 ml की कोला की कैन खोलते हैं और अपने चिकन में इस कोला को डाल देते हैं। ये गरम पैन में coka cola, शायद पहले ऐसा कुछ नहीं किया होगा आपने। लग रहा है ना कि कुछ नया, कुछ स्पेशल कुक होने वाला है। चिकन को थोड़ा सा इसमें चलाते हैं और अब डालते हैं 1 बड़ा चम्मच टोमेटो केचप। इसे भी ठीक से चिकन और कोला के साथ मिला लेते हैं। अब हम आंच को धीमा करते हैं और फिर पैन को ढककर चिकन को इसमें पकने देते हैं।
इसे करीब 10 मिनट के लिए पकाना है। कोला की वजह से हल्की सी मिठास होती है इस चिकन में। बारबेक्यू सॉस की तरह स्वीट एंड सार टेस्ट आता है इसमें, एकदम अलग और बहुत ही बढ़िया। और कोला में पकने की वजह से ये चिकन खूब सॉफ्ट और जूसी भी होता है। हमने यहाँ coka cola यूज करी है, पर आप चाहें तो अपनी कोई भी favourite cola drink इसमें डाल सकते हैं। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसका ढक्कन हटाते हैं। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये चिकन। अब इसे थोड़ा गाढ़ा किया जाए। हम आंच तेज करके इसे ठीक से फिर से भूनते हैं। इसे तब तक पकाइए कि इसकी ये कोला की ग्रेवी कम होकर एकदम गाढ़ी हो जाए। करीब 2-3 मिनट चलाने के बाद अब हम इसमें डालते हैं ये पहले से भुने हुए तिल। इन्हें ठीक से मिलाकर इसमें डालते हैं 1 चम्मच Vinegar. Vinegar के साथ इसे और थोड़ा चलाया जाए। देखिए धीरे धीरे हमारा चिकन और भी ड्राई हो गया है और बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। और अब लास्ट इंग्रेडिएंट, ये छोटी छोटी कटी हुई हरी प्याज के पत्ते, इसे भी इसमें डालकर ठीक से चला लेते हैं। और देखिए ये हो गया हमारा एकदम डिफरेंट और यमी coka cola chicken तैयार। अब इसे सर्व करते हैं। देखिए कितना जूसी और टेस्टी लग रहा है ये। और इसकी ये गाढ़ी सी सॉस जो एकदम अलग है। थोड़ी सी और फाइनली चॉप्ड हरी प्याज के पत्ते डाल दीजिए। इसे स्नैक या स्टार्टर की तरह सर्व कीजिए या प्लेन राइस के साथ खाइए। और मुझे कमेंट सेक्शन में ये लिखकर बताइए कि आपको ये cola chicken कैसा लगा। अगर अब तक नहीं किया है तो Facebook पर पेज लाइक कीजिए और YouTube पर चैनल सब्सक्राइब कीजिए। aprongirl के नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।